चलिए दोस्तों, आज बनाते हैं भाई दूज के लिए बहुत ही टेस्टी सूजी की रस भरी मिठाई। तो चलिए शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए हमने एक पैन में एक कटोरी सूजी ली है। सूजी आपको बारीक वाली लेनी है। लगातार चलाते हुए इसे हम लो मीडियम फ्लेम में चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे, जब तक कि सूजी अच्छे से भुन नहीं जाती और इसका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता। तो अब हमारी सूजी अच्छे से भुन चुकी है। उसी कटोरी से नाप के हम इसमें दो कटोरी दूध डाल देंगे। एक कटोरी हमने सूजी ली थी, इसमें हमने दो कटोरी दूध डाल दिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि इसमें लम्स नहीं आए। तो तुरंत ही आपको इसे थोड़ा सा फास्ट मिक्स करना है। आप चाहें तो इसमें एक कटोरी दूध और एक कटोरी पानी भी डाल सकते हैं, बट मैंने इसमें दो कटोरी दूध डाला है। इससे इसका जो टेस्ट है वो थोड़ा सा और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। आप देख सकते हैं सूजी जो दूध है वो एब्जॉर्ब कर रही है और थोड़ा सा थिक हो रहा है इसका मिश्रण। तो इस तरह से चलाते हुए हम इसे अच्छे से पकाएंगे। तो ये देखिए, थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की हो जाएगी। ये काफ़ी थिक हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस बंद कर देंगे और इसके बाद हम इसे कवर करके छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाएगी। तब तक चाशनी तैयार करेंगे। तो एक बर्तन में एक कटोरी चीनी और एक कटोरी हमने पानी डाला है। अब चीनी के घुलने तक हम इसे चलाते रहेंगे। हमें इसके लिए एकदम चिपचिपी चाशनी तैयार करनी है, जैसे कि हम गुलाब जामुन के लिए चाशनी तैयार करते हैं। थोड़ा सा हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे फ्लेवर के लिए। और ये देखिए हमारी जो चाशनी है वो चिपचिपी सी हो गई है। हमने गैस बंद कर दी है और इसे साइड में रख दिया है। इधर पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये भी अच्छे से फूल के सेट हो गई है सूजी। तो हम क्या करेंगे कि इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच मिल्क पाउडर और दो चुटकी हम इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे। साथ ही साथ एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिक्स करना है। तो एकदम अच्छे से मसल करके इसका डो जैसा तैयार करना है, एकदम चिकना डो। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें एक चम्मच पानी या दूध भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे इस तरह से रेडी कर लिया है। अब इस तरह से हम एक थोड़ा सा पोर्शन लेंगे इसका और बॉल बनाएंगे। ये देखिए, इसमें ध्यान रखें इसमें क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो इस तरह से बॉल्स बनाने के बाद हम इसमें टूथपिक से ऐसे डिज़ाइन बना देंगे, जिससे कि ये देखने में और भी अच्छा लगेगा। बट ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो सिर्फ ऐसे ही सिंपल सा गोल बना सकते हैं, बट मैं इसे थोड़ा सा पेड़े की शेप में और इस तरह से डिज़ाइन बना रही हूँ तो ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। तो सेम इसी तरह से हम सारे बना के तैयार कर लेंगे।
ये देखिए, ये लग रहा है ना देखने में अच्छा। और इसके बीच में भी हम ऐसे निशान लगा देंगे। तो इसी तरह से हम बाकी ये सारे बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बना के रेडी कर लिया है। अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रखा है। तेल एकदम हल्का मीडियम गरम होना चाहिए, तब हम इसमें ये डाल देंगे। आप देख पा रहे होंगे कि तेल को मैंने मीडियम गरम किया है। अगर हम हाई फ्लेम में इन्हें फ्राई करेंगे तो बाहर से तो ये डार्क हो जाएँगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएँगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा इस तरह से तेल डाल देंगे और जब एक साइड से ये अच्छे से फ्राई हो जाए तब आपको इन्हें टर्न कर देना है। तो बहुत ही हल्के हाथों से करें जिससे ये टूटे नहीं। मैंने यहाँ पर सभी को पलट दिया है। अब दूसरी तरफ से भी हम अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं इनका कलर अच्छा सा हो गया है तो हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे और ये काफ़ी फूल भी गए हैं। अब इन गरम गरम पीठा को हम चाशनी में डालेंगे। चाशनी भी हल्की गुनगुनी होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये चाशनी जो है गरम गरम चाशनी हम पीठा के ऊपर डालेंगे। तो गरम में ही अच्छे से चाशनी एब्जॉर्ब करेंगे और हमारी जो मिठाई बनेगी वो बहुत ही जूसी होगी। ढक करके मैंने इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दिया था और अब ये जो पीठा है उसने चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब कर ली है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ऊपर से हम इसमें डाल देंगे चाशनी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कितनी अच्छी सूजी की मिठाई बनके तैयार है। आप इसे सूजी के गुलाब जामुन भी कह सकते हैं या फिर आप इसे सूजी का पीठा कह सकते हैं। और आप देख पा रहे होंगे ये अंदर से कितना रसीला बना है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, एकदम सॉफ्ट बनी है मिठाई। तो आप भी इस मिठाई को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारी रेसिपी कैसी लगी फीडबैक में ज़रूर बताइएगा।